Hindi Bolegi चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने हवाई जहाज में सफर जरूर किया होगा, लेकिन हवाई जहाज में टिकट्स बहुत महंगी होती हैं और हवाई जहाज में सफर करना महंगा भी पड़ता है, इसलिए सामान्य इंसान बस या ट्रेन से ही सफर करता है। और आप लोगों ने ट्रेन में सफर करते हुए यह तो नोटिस किया होगा कि ट्रेन के टॉयलेट की सारी गंदगी ट्रेन के ट्रैक पर ही चली जाती है। तो क्या ऐसे ही हवाई जहाज के टॉयलेट्स की गंदगी भी सीधी हवा में ही छोड़ दी जाती है या फिर वो कहीं और चली जाती है? ऐसे में हर इंसान के मन में यह सवाल जरूर उठता है कि हवाई जहाज के टॉयलेट्स की सारी गंदगी कहां जाती होगी, क्योंकि हवाई जहाज तो हवा में उड़ता है और उसके टॉयलेट की सारी गंदगी अगर नीचे छोड़ दी जाएगी तो ऐसे में वो किसी के भी घर पर या किसी के मुंह पर गिर जाएगी। तो फिर हवाई जहाज के टॉयलेट की सारी गंदगी जाती कहाँ है? देखिए दोस्तों, बहुत सारे लोगों का यह मानना है कि हवाई जहाज के टॉयलेट की गंदगी हवा में छोड़ दी जाती है, क्योंकि हवाई जहाज बहुत ऊंचाई पर उड़ते हैं और ऐसे में टॉयलेट की सारी गंदगी सूखकर हवा के कणों में मिल जाती है। लेकिन आप लोगों को सच बताऊं तो ऐसा कुछ भी नहीं है। हवाई जहाज में टॉयलेट की सारी गंदगी इकट्ठी करने के लिए और हवाई जहाज में इस्तेमाल किए गए पानी को भी इकट्ठा करने के लिए 200 गैलन यानी 800 लीटर का एक टैंक लगा होता है। क्योंकि हवाई जहाज में हजारों लोग सफर करते हैं तो ऐसे में सभी यात्रियों का मलमूत्र इस 800 लीटर के टैंक में इकट्ठा होता रहता है। और आप लोगों की जानकारी के लिए यह भी बता देते हैं कि हवाई जहाज में Vacuum toilet का इस्तेमाल किया जाता है और Vacuum toilet को इस तरह की टेक्नोलॉजी से बनाया जाता है कि ये पानी को एक तरफ और ठोस मल को एक तरफ इकट्ठा कर देते हैं, यानी ये पानी को और ठोस मल को अलग-अलग कर देते हैं। और फिर जब यह 800 लीटर का टैंक भर जाता है तो इस टैंक को हर बार उड़ान भरने से पहले खाली कर लिया जाता है और इस टैंक को कंपनी के कर्मचारी बहुत जल्दी खाली कर देते हैं, क्योंकि हवाई जहाज का समय खराब होने से बचाया जाता है और हर हवाई जहाज की हर एक उड़ान से पहले जल्दी-जल्दी अच्छे से जांच पड़ताल की जाती है और ऐसे में टॉयलेट की गंदगी वाले टैंक को खाली करने का काम भी जल्दी-जल्दी किया जाता है। तो दोस्तों, अब आपसे कोई ये पूछे कि हवाई जहाज के टॉयलेट की गंदगी कहां जाती है, तो अब आप लोग उनको अच्छे से समझा सकते हो। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।